तो अगर आप भी paytm का यूपीआई इस्तेमाल करते हैं तो आप सभी को मालूम होगा कि paytm जो है लोगों को ये फीचर नहीं दे रखी थी जिसके मदद से आप upi id को edit कर सके या फिर चेंज कर सके। लेकिन फाइनली paytm जो है हम लोगों के लिए नया फीचर लेकर आ गया है जहां पर हम लोग अपना upi id बदल सकते हैं, edit कर सकते हैं। तो कंप्लीट डिटेल में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ बताने वाला हूं क्या है प्रोसेस। ध्यान से आप इस video को देखेंगे और आप सभी से मेरा यही निवेदन रहेगा कि video अगर आपको पसंद आता है तो कंजूसी मत करिएगा, लाइक जरूर करिएगा और अपने साथी दोस्तों तक भी शेयर करिएगा। और चैनल पर नए होंगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, हमेशा कुछ ना कुछ नया जानने को आपको मिलता रहेगा। और नोटिफिकेशन वाले बेल पर क्लिक करके ऑल प्रेस जरूर कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आप लोग जो है paytm ऐप को ओपन करेंगे और ऐसे मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे तरीके हैं जहां से आप upi id देख सकते हैं। जैसे यहां पर आपका क्या हुआ भाई, डाउन हो गया, चलिए हाँ, जैसे यहाँ पर जो है आपका upi id दिखाया जाता है तो वहाँ पर क्लिक करके भी upi id पर जा सकते हो, नहीं तो यहाँ पर प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर UPI and payment setting में जाना है, ठीक है। उसके बाद जो भी बैंक अकाउंट लिंक रहेगा यहाँ पर शो होगा। नीचे आप आओगे तो देखोगे मैनेज upi id, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब आप लोगों का जो upi id रहता है वो यहाँ पर दिखाई दे देता है और ठीक बगल में आप देखोगे यहाँ पर edit का ऑप्शन, और ये upi id से कौन सा बैंक लिंक है ये भी आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर edit वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब देखो ये लोग क्या कर रहे हैं। सबसे पहले ये आपका जो ईमेल आईडी रहेगा उसका ये अगर upi id available रहेगा तो बताएंगे कि हाँ ये upi id आप लगा सकते हैं, नंबर वगैरह वन टू करके भी लगा सकते हैं एट the rate Paytm वाला। उसके बाद ना आपका जो मोबाइल नंबर रहता है और आपका जो नाम रहता है उससे ये सजेस्ट करेंगे कि देखो भाई चुन लो। ऑल पर क्लिक करोगे तो बहुत सारे ऑप्शन ये देते हैं जिसमें से आप चुन लो कि कौन सा upi id आप लगाना चाहती हैं, रखना चाहती हैं, ऐसा कुछ, ठीक है। तो देख सकते हैं बहुत है 68 करके ऐसे ऐसे बहुत है। तो चलो एक मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। दुख की बात ये है ना कि आपको खुद से यहाँ पर जैसे कोई अदर upi id आप डालना चाहते हो, इसमें से कोई सिलेक्ट नहीं करना चाहते हो, तो वो चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। इनका जो बताया जाता है इनके तरफ से उसी में से आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो चलो एक मैंने सेलेक्ट किया और उसके बाद मैंने प्रोसीड किया तो upi ID is updated successful बता दिया गया, ठीक है। और यहाँ पर ओके करते हैं। अब आप देखेंगे जितने भी यहाँ पर ऐड किए गए हैं वो वहाँ पर ऊपर में दिखा दिया। देखो नीचे में यहाँ पर देख सकते हो पहले वाला upi id जो है यहाँ पर नीचे में बता दिया गया और अब जो upi id है वो ऊपर में बता दिया गया है। अगर फिर से बदलना चाहते हैं तो edit वाले ऑप्शन पर आकर फिर से हम लोग बदल सकते हैं, ठीक है।
अगर इसे रिमूव करना चाहते हैं तो रिमूव वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हम लोग रिमूव कर देंगे, ऐसे रिमूव हो जाएगा जैसा कि आपने देखा। इस तरह से Paytm जो है upi id ऐड करने का, edit करने का और चेंज करने का फीचर दे रखी है। आप लोगों को कैसा लगा video के नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस video में इतना ही। चलो यार, पहले तो हो भी नहीं रहा था, ये भी नहीं हो रहा था, कुछ तो हो रहा है ना। फिलहाल इस video में इतना ही। video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नए video में। खुश रहे, स्वस्थ रहे। धन्यवाद।